जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK Tutorial में। आज हम लोग पढ़ेंगे ghatna chakra के बुक पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी और इससे रिलेटेड पारिस्थितिकी टॉपिक के अंतर्गत दिया हुआ प्रश्नों को। इससे पहले हमने दो वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों, जो इसी बुक से है, उसको पहले देख लीजिएगा तो जो आपका होगा एक क्रम जो होगा वो सही हो जाएगा। तो चलिए इसको आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। ऑप्शन ए कहता है जीव और वातावरण के बीच, मनुष्य और वन के बीच, सी ऑप्शन कहता है मृदा और जल के बीच, और डी कहता है पति और पत्नी के बीच। तो पारिस्थितिकी जो होता है दोस्तों और जीव और वातावरण के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। तो यहाँ पर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और जीव के अंतर्गत ही आपका मनुष्य और वन आएंगे, मृदा और जल आ जाएंगे और पति और पत्नी आ जाएंगे। सब देखें तो जीव और वातावरण के अंतर्गत ही आते हैं। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की एक शाखा है। आप लोग जानते होंगे कि जो ecology है ये जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसमें जीव समुदाय और उनके वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं। यानी कि जो आपका पर्यावरण है, वातावरण है और एक जो जीव है, दोनों के आपसी संबंधों क्रियाओं का इसमें अध्ययन किया जाता है। जीव तथा उसके बाहरी वातावरण के बीच एक सक्रिय संबंध को दर्शाता है। यानी कि जो जीव है और जो बाहरी वातावरण है उसके साथ जो एक सक्रिय संबंध है, यानी एक दूसरे से जो लगाव है, एक दूसरे से जो जीव खाद्य श्रृंखला चलती है, इस सब चीज़ों को दर्शाता है इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किया था। ऑप्शन ए हो जाएगा जी टेलर ने, बी है ई हैटिगटन ने, सी ऑप्शन का है डी आर स्टोडर्स ने और डी कहता है टॉन्सले ने। तो पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किसने किया था? तो यहाँ पर ऑप्शन का डी जो बिल्कुल सही हो जाएगा कि टॉन्सले ने किया था। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। 1935 में एजी टॉन्सले के द्वारा सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र यानी इकोसिस्टम की संकल्पना का प्रस्तावित की गई थी। तो याद रखना है कि कब किया गया था, तो 1935 में किया था पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना। और किसने किया था दोस्तों? तो एजी टॉन्सले ने किया था। एजी टॉन्सले के अनुसार जो पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्र का एक विशेष प्रकार होता है। ये कहते हैं कि यह भौतिक तंत्र है। भौतिक तंत्र जो चीज़ें हम सारी चीज़ें जिसको छू सकते हैं, टो सकते हैं, जो देख सकते हैं, तो वो सब चीज़ें भौतिक तंत्र के अंतर्गत आते हैं। तो जी ये कह रहा है कि भौतिक तंत्र की एक विशेष प्रकार होती है जिसकी रचना जो है अजैविक और जैविक घटकों से होती है, यानी जैविक घटक और अजैविक घटक दोनों से होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिक तंत्र के विषय में सही नहीं है। ये कहता है यह अजैविक एवं जैविक दोनों संगठनों से युक्त होता है। बी कहता है कि इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है। सी कहता है यह एक बंद तंत्र होता है और डी कह रहा है कि यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है। तो पारिस्थितिक तंत्र जो होता है दोस्तों कभी भी बंद तंत्र नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर आपका सी जो है आपका गलत है। पूछ रहा है कि कौन सा सही नहीं है, तो आपका सी जो है सही नहीं है। बाकी अगर देखें तो ए ऑप्शन बी और डी सही है। ए कह रहा है कि यह अजैविक एवं जैविक दोनों संगठनों से युक्त होता है, आपको पता होगा ये पारिस्थितिक तंत्र दोनों संगठनों से युक्त होगा। इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होगी, यानी स्वयं से जो घास पूरे उत्पादन होते हैं उत्पादकता होगी। यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र होते हैं, यानी जो प्राकृतिक रूप से रूप से जो हमें मिली है उसकी एक संसाधन तंत्र होता है, तो बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो आपका दिख रहा है कि बंद तंत्र होता है, ये गलत है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। पारिस्थितिक तंत्र एक खुला तंत्र होता है, तो एकदम ध्यान में रखना है हमेशा कि कभी भी पारिस्थितिक तंत्र जो होगा एक खुला तंत्र होगा, क्योंकि इसमें ऊर्जा तथा पदार्थों का लगातार निवेश यानी इनपुट और बहिर्गमन यानी आउटपुट होता रहता है। ज्ञातव्य है कि बंद तंत्र में यह क्रियाएं जो है नहीं होती है, कोई चीज़ बंद हो जाता है उसमें यह क्रियाएं जो होती है वो नहीं होती है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए तो आपका सी राइट है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिक तंत्र के संबंध में सही नहीं है। ऑप्शन ए कहता है कि पारिस्थितिक तंत्र किसी निश्चित स्थान, समय, इकाई के समस्त जीव तथा भौतिक पर्यावरण का प्रतिनिधित्व करता है। बी कहता है यह क्रियाशील इकाई है। सी कहता है कि इसकी अपनी उत्पादकता होती है और डी कहता है कि यह एक बंद तंत्र होता है। तो याद होगा कि पारिस्थितिक तंत्र का संबंध नहीं है, तो इसमें से हो जाएगा आपको देखें दोस्तों तो डी जो है इसका संबंध नहीं है, क्योंकि यह एक बंद तंत्र पारिस्थितिक तंत्र नहीं होता है। बाकी देखें तो ए ऑप्शन बी और सी सही है। इसकी व्याख्या हो गया था दोस्तों कि यह पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत देखिए क्रियाशील इकाई है, उत्पादक इकाई है, इसके भौतिक पर्यावरण के प्रतिनिधित्व करता है, ये सब चीज़ें हैं, लेकिन यह बंद तंत्र नहीं होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न वाला कूट वाला है दोस्तों, तो इसको देखिए। प्रश्न कहता है कि नीचे दो विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक को अभिकथन ए व दूसरे को कारण कहा जाता है। ये सबको पता है। अभिकथन कहता है कि जीवमंडल एक खुला तंत्र का उदाहरण है और कारण कह रहा है कि जीवमंडल में पदार्थों के प्रारंभिक निवेश के बाद पुनः नए पदार्थों का निवेश नहीं हो सकता है, परंतु ऊर्जा के निवेश एवं बहिर्गमन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। अधोलिखित कूटों में से सही उत्तर को चुनिए।
तो यहाँ पर अगर देखेंगे दोस्तों तो आपको कूट तो पता ही होगा कि ए में कहता है कि ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही व्याख्या करता है। फिर बोलता है आर दोनों सही है परंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं करता है। और सी कहता है कि ए सही है तथा आर गलत है। डी कहता है कि ए गलत है परंतु आर सही है। ये आपको पता होगा, इसको बार बार पढ़ के मैंने बताऊँगा। तो चलिए देखते हैं। इसमें देखिए साफ साफ कह रहा है कि ए सही है कि जीवमंडल एक खुला तंत्र का उदाहरण है, जीवमंडल कभी बंद तंत्र में नहीं हो सकता है। कारण क्या कह रहा है कि जीवमंडल में पदार्थों के प्रारंभिक निवेश के बाद पुनः नए पदार्थों का निवेश नहीं हो सकता है। ये गलत है, क्योंकि कोई भी चीज़ में प्रारंभिक पदार्थ मान लीजिए का आता है तो नई चीज़ों को उसमें उत्पन्न होगा ही, नई चीज़ों का प्रवेश होगा ही। तो यहाँ पर ये मना कर रहा है, तो यानी कि देखें दोस्तों तो आर हमको गलत लग रहा है, ए सही है। तो इसका देखिए बिल्कुल सही कि ए सही है और आर गलत है। सी ऑप्शन जो आपका आंसर है वो सही होगा। चलिए इसकी व्याख्या को देख ही लेते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि जैवमंडल मिट्टी, सेल, जल, वायु से बनी हुई एक पतल पतली परत है जो पृथ्वी की चतुर्दिक आवरण मंडल के रूप में व्यापक सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र है, जिसके साथ जीवित जीव संबंधित होते हैं तथा जैवमंडल जीवों का भरण पोषण करता है। यह एक खुला तंत्र है क्योंकि इसमें पदार्थों का लगातार निवेश यानी इनपुट और बहिर्गमन आउटपुट होता रहता है। ज्ञातव्य है कि पारिस्थितिक तंत्र पोषक यानी होता है न्यूट्रल्स कभी समाप्त नहीं होते, ये बार बार पुनः चक्रित होते हैं एवं अंतःकाल तक चलते रहते हैं। हालांकि किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिवसीय होता है तथा ऊर्जा का 10% भाग ही एक पोषक स्तर से अगले पोषक स्तर में स्थानांतरित होता है। इसलिए अभी कथन ए सही है तथा कारण जो है आर आपका गलत है। तीसरा से आप समझ गए होंगे दोस्तों कि क्या इसमें कह रहा है कि मिट्टी सेल और वायु के बीच बनी हुई एक पतली परत होती है जैवमंडल, जो पृथ्वी के चतुर्दशीय आवरण में मंडल के रूप में व्यापक सबसे बड़ा परितंत्र होती है, यानी पृथ्वी के चारों बगल ये विद्यमान होती है, जिसके साथ जीवित जीव संबंधित होते हैं, एक दूसरे से लगे रहते हैं। तथा जीवमंडल जीवों का भरण पोषण करता है, यानी कि जीवमंडल जितने हैं उसमें सभी जीव एक दूसरे का भरण पोषण करते हैं और यह एक खुला तंत्र होता है। पारिस्थितिक तंत्र जो है खुला तंत्र होता है, यानी ओपन सिस्टम होता है, क्योंकि इसमें पदार्थों का लगातार निवेश तथा बहिर्गमन यानी आउटपुट और इनपुट होता रहता है। ज्ञातव्य है कि पारिस्थितिक तंत्र से पोषक कभी समाप्त नहीं होता है, इसको ध्यान रखने का, भाई एक जा रहा है एक मर रहा है, नए पोषक उत्पन्न हो रहा है, तो कभी समाप्त नहीं होता है, ये बार बार पुनः चक्रित होते रहता है, यानी कि एक साइकिल की तरह ये चलता रहता है एवं अंतकाल तक चलते रहता है, एवं जैसे ही होगा ये अंतकाल तक चलते रहेगा। हालांकि किसी भी परितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह जो होता है एक दिवसीय होता है, यानी कि ऊर्जा का जो प्रवाह होगा एक दिवसीय होगा। आप जैसे पढ़ते होंगे खाद्य पदार्थ में घास, घास को खाएगा कौन, मेढक, मेढक को कौन खाएगा, सांप, और सांप को कौन खा जाएगा तो चील खा जाएगा। तो इस तरह से एक जो खाद्य श्रृंखला है एक दिवसीय होती है, यानी एक श्रृंखला में चलती है। तथा ऊर्जा का जो 10% भाग ही एक पोषक स्तर से अगले पोषक स्तर में हस्तांतरित होती है। ये सबको पता है कि सूर्य का जितना भी रोशनी मिलता है उसका मात्र जो हम लोग है 10% ही हमारे तक पहुंचता है, और फिर उस रोशनी से जो ऊर्जा उत्पन्न हो रही है उसके फिर दस प्रतिशत हम तक पहुंचती है। तो एक प्रक्रिया है जो दस प्रतिशत ही स्थानांतरित होती है। आप इसको डिटेल्स में पढ़े होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिक तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? ए कहता है कि जलमंडल, बी है जीवोम और सी है स्थलमंडल और डी कह रहा है कि जैवमंडल। तो पृथ्वी का सर्वाधिक विस्तृत पारिस्थितिक तंत्र अगर देखें दोस्तों तो आपका हो जाएगा जैवमंडल, डी आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि जैवमंडल के अंतर्गत ही सारी चीज़ें आ जाएंगी। चलिए इसको देखते हैं व्याख्या। जैवमंडल यानी बायोस्फीयर में मिट्टी, सेल, जल, वायु से बनी हुई एक पतली परत है जो पृथ्वी के चतुर्दिशीय आवरण मंडल के रूप में व्यापक सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र है। यानी पृथ्वी के देखिए तो सबसे बड़ा व्यापक परितंत्र जो है आपका जैवमंडल ही है, जिसके साथ जीवित जीव यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म संबंधित होते हैं, यानी जो जितने जीवित जीव वो रहते हैं। यह जैवमंडल जीवों का भरण पोषण करता है, यानी जितने जीव निवास कर रहे हैं उसका सभी का आहार वगैरह का भरण पोषण करने का काम जैवमंडल ही करता है। इस प्रकार जैवमंडल एक आधारभूत ग्रहीय तंत्र होता है, यानी होता है जो बेसिक ग्लोबल सिस्टम होता है, यानी ग्रहीय तंत्र होता है, जिसके जैविक एवं अजैविक दो जो संगठक होते हैं वो होते हैं, और विकल्प में दिए गए तीनों पारिस्थितिक तंत्र जो है जैवमंडल के अंतर्गत ही आएंगे। अर्थात जो है आपका डी सही होगा, यानी जैवमंडल में आपका जलमंडल भी आता है दोस्तों, जीवोम भी आता है और आपका स्थलमंडल भी, सभी में जैवमंडल विद्यमान होते हैं। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को कहते हैं। तो जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को कहते हैं। ऑप्शन ए कहता है आवास, ऑप्शन बी कहता है परितंत्र, ऑप्शन सी है निकेत यानी नीच, और डी कहता है बायोम, और ई कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को कहते हैं आपका आवास कह भी कहते हैं और बायोम भी कहते हैं। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन ई जो है सही हो जाएगा, यानी उपयुक्त में से एक से अधिक। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि किसी भी प्रजाति विशेष के पौधे या जीवों तथा अन्य जीवधारियों के रहने की जगह यानी होता है एक्चुअल लोकेशन आवास यानी हैबिट कहलाता है, यानी जहाँ पर लोग रहते हैं उस जगह को आवास कहते हैं साफ शब्दों में, यानी कि जीव रहे, पेड़ पौधे रहे या जीवधारी रहे। जब कोई पादप जंतु समुदाय किसी बृहद भौगोलिक क्षेत्र पर निवास करते हैं, यानी बहुत बड़ा भौगोलिक क्षेत्र पर निवास करता है, तो उसे हम लोग बायोम कहते हैं। जैसे कि बहुत बड़ा जंगल है, जंगल के मतलब एरिया मान लीजिए कि हजारों किलोमीटर है, तो उसमें जो निवास कर रहे हैं जीव, जैसे एक सरंडा वन हो गया, आपका सुंदरवन डेल्टा हो गया, तो एक बायोम हो जाता है क्योंकि बड़ा एरिया हो जाता है। उदाहरण के लिए वन हो गया, घास स्थल हो गया, रेगिस्तान हो गया, टुंड्रा हो गया, ये सब क्या होते हैं, बायोम के अंतर्गत आते हैं, टुंड्रा बायोम, यानी कि एक बड़ा एरिया जो आ गया तो ये हो गया। और जो छोटे आवास, जैसे कोई हम लोग गांव देहात में रहते हैं तो मान लीजिए एक छोटा सा गांव, तो उसमें जो लोग निवास कर रहे हैं, एक छोटा सा तालाब जिसमें जीव पेड़ पौधे जीवधारी रह रहे हैं, तो उसको आवास कहेंगे, हैबिट्स बोलेंगे। लेकिन उसके बड़े समुदाय को हम लोग बायोम कहते हैं। तो इस तरह से इसमें दोनों आंसर सही हो जाता है, यानी कि आवास और बायोम, तो उपयुक्त एक में से दो अधिक होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक परितंत्र यानी इकोसिस्टम शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है? ऑप्शन ए कहता है कि एक दूसरे से अन्योन्य क्रिया करने वाले जीवों यानी ऑर्गेनिज्म का एक समूह है। याद रखिएगा कि परितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन कौन सा कर रहा है, यानी पहला कह रहा है कि एक दूसरे से अनुनय क्रिया करने वाले जीवों यानी ऑर्गेनिज्म का एक समुदाय है। बी कहता है पृथ्वी का वह भाग जो सजीव जीवों यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा आवासित है। सी कह रहा है कि जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं। डी कह रहा है किसी भौगोलिक क्षेत्र के वनस्पति और प्राणी जात। तो इस तरह से अगर इसको देखा जाए दोस्तों तो आपका जो आंसर जो होगा सी राइट हो जाएगा एकदम। यानी कि परितंत्र जो है शब्द का सबसे उत्कृष्ट वर्णन जो है कह रहा है कि जीवों यानी ऑर्गेनिज्म का यानी जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं, ये कहलाता है आपका परितंत्र। इसकी व्याख्या दिया है तो व्याख्या भी देख लीजिए। किसी भी क्षेत्र के सभी जीवधारी तथा वातावरण में उपस्थित अजैव घटक संयुक्त रूप से परितंत्र का निर्माण करते हैं। परितंत्र जो होता है जैविक एवं अजैविक घटकों से मिलकर बनी हुई एक रचना होती है। जो परितंत्र होता है दोस्तों वो जैविक एवं जैविक घटकों से मिलकर बनी हुई एक रचना होती है। यानी परितंत्र में देखें तो एक साइकिल की तरह इसको समझ सकते हैं कि जैविक भी आएंगे और अजैविक दोनों घटक को शामिल किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है कि अधोलिखित में से कौन सा जीव से जीवमंडल तथा जैविक संगठन का सही क्रम है? ऑप्शन ए कहता है कि जनसंख्या, जनसंख्या से बड़ा पारिस्थितिक तंत्र और फिर समुदाय और फिर भूदृश्य। बी कहता है कि भूदृश्य, समुदाय, पारिस्थितिक तंत्र और जनसंख्या। सी कह रहा है कि जनसंख्या, समुदाय, पारिस्थितिक तंत्र और भूदृश्य। और डी कहता है जनसंख्या, भूदृश्य, समुदाय और पारिस्थितिक तंत्र। तो यहाँ पर अगर देखें तो अधोलिखित में से कौन सा जीव जीवमंडल का जैविक संगठन का सही क्रम है? तो यहाँ पर अगर देखा जाए सही क्रम के अनुसार से अगर देखेंगे दोस्तों तो सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या है कि जनसंख्या यानी छोटे समुदाय, यानी मान लो कि जनसंख्या हो गया दस बीस लोगों का, तो जनसंख्या के बाद होता है एक बड़ा समुदाय जिसको कबीला बोल सकते हैं। कबीला के बाद देखें तो एक पारिस्थितिक तंत्र, उसे समुदाय से बड़ा क्या हो जाता है, पारिस्थितिक तंत्र हो जाता है, जिसमें बहुत सारे जीवों को उस अगर पेड़ पौधे फलान ढेकान दुनिया जहान जितना चीज़ें हैं उस एरिया में सभी को पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत। अब पारिस्थितिक तंत्र से बड़ा क्या हो जाएगा, भूदृश्य हो जाएगा, यानी पूरा भूमि का पटल हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। देखिए, जीव से जीवमंडल जैविक संगठक का सही क्रम क्या है, यानी कि जनसंख्या हो जाएगा। यानी जनसंख्या देखिए तो आप कुछ लोगों का जनसंख्या और जनसंख्या के बाद जैसे कि मान लीजिए कि यादवों की जनसंख्या हो गया, जानवरों की जनसंख्या हो गया, माने कि यादव जैसे कि जात हो गया दोस्तों, या कोई बनिया हो सकता है, कोई भी जात हो सकता है, तो जनसंख्या की लिमिट या मनुष्य की जनसंख्या मान लीजिए, गाय की जनसंख्या अलग गिनेंगे, मान लीजिए फिर पक्षियों की जनसंख्या अलग गिनेंगे, तो जनसंख्या के बाद थोड़ा सा बड़ा एरिया का क्या बोलेंगे, समुदाय बन गया। यानी कि गाँव में देखिए तो गाय बैल बकरी भैंस सब कुछ है, आदमी भी रह रहा है, तो क्या हो जाएगा, एक समुदाय बन जाता है। मान लीजिए कबीला, कबीला में क्या रहते थे लोग पहले अगर ज़माने में देखें तो क्या कहते हैं कि जानवर भी रहते थे, साथ में पेड़ पौधे जो इस एरिया में रहते थे, गाय बकरी भैंस जो भी होता था, साथ में आदमी भी रहते थे, कबीला बन जाता था, समुदाय बन जाता था। और उससे बड़ा अगर देखें तो उसमें बड़ा क्या होता है, पारिस्थितिक तंत्र, यानी उस सब एरिया को मिल के पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण हो जाता है कि जैसे कि इस एरिया का शीतल जलवायु है, यहाँ पर अच्छा पारिस्थितिक तंत्र है, यहाँ में जितने भी जीव जंतु हैं सब अच्छा सर्वाइव कर रहे हैं, तो एक पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण हो गया। और पारिस्थितिक तंत्र से बड़ा अगर देखें तो आपका भूदृश्य हो जाता है, यानी भूमि पटल पर जितने चीज़ें आ जाएगी, यानी भूदृश्य समझ रहे हैं, यानी पृथ्वी पर जो भी चीज़ें आ जाएंगी पारिस्थितिक तंत्र से ये बड़ी हो जाएगी। तो इस तरह से एक क्रम है जिसको आप समझ सकते हैं। इसकी व्याख्या में कह रहा है कि ज्ञातव्य है कि एक जाति या जीवधारी की संख्या को उनकी जनसंख्या कहा जाता है। कोई भी जाति हो गया या कोई भी जनसंख्या हो गया, जाति की संख्या को जनसंख्या कहते हैं। दो या दो से अधिक जातियों की जनसंख्या मिलकर समुदाय का निर्माण करती है। दो से अधिक जातियों मिलकर के एक समुदाय का निर्माण करते हैं और कई समुदाय मिलकर के पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं तथा एक निश्चित भू क्षेत्र में एक या उससे अधिक पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं। एक निश्चित भू क्षेत्र में जो होता है कई पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं, जैसे कि जल पारिस्थितिक तंत्र हो गया, बायोम हो गया, एक वन पारिस्थितिक तंत्र हो गया। तो इस तरह से एक एरिया बाई अगर देखें तो बहुत सारे पृथ्वी के अंतर्गत देखने को मिलेंगे। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कृत्रिम परितंत्र है। कृत्रिम कृत्रिम समझते हैं दोस्तों, जो मनुष्य बनाए उसे कृत्रिम कहते हैं। जैसे कि ए हो गया तालाब, बी हो गया खेत, सी हो गया वन, उपयुक्त में से कोई नहीं। ये पूछा कि निम्न से कौन एक कृत्रिम परितंत्र है। तो यहाँ पर अगर देखिए दोस्तों तो बी जो आपका हो जाएगा खेत जो है वो परितंत्र के अंदर आता है, कृत्रिम परितंत्र। जैसे तालाब भी होते हैं तो तालाब हर जगह नहीं बनाया जा सकता है। तालाब जो देखें तो पहाड़ी के नीचे एरिया में मान लीजिए गड्ढा है तो उस जगह पर तालाब बनती है। वन ये सब चीज़ें जो है प्रकृति की देन है, लेकिन खेत जो हम लोग बनाते हैं वो कृत्रिम परितंत्र का उदाहरण है। तो यहाँ पर बी सही हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को थोड़ा देख लेते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि वन, तालाब, झील प्राकृतिक परितंत्र हैं। याद रखिएगा कि वन हो गया, बड़े बड़े तालाब हो गए और झील ये सब क्या है, प्राकृतिक परितंत्र है, जबकि बगीचा या खेत जो है मानव निर्मित कृत्रिम परितंत्र के अंतर्गत आते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, तो चलिए इसको ऑप्शन में पढ़ लेते हैं। पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये कह रहा है कि पारिस्थितिक तंत्र जो है शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ए जी टॉन्सले ने किया था। बी कह रहा है, यानी कि दो कह रहा है कि जो जीव अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उन्हें स्वपोषी कहते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि ए और दो दोनों ऑप्शन को आप ध्यान में रखिएगा कि ए और दो दोनों सही लग रहा है ऑप्शन। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या बोल रहा है कथन। हम्म, और तीन और चार भी है, चलिए देखते हैं उसको। तीसरा कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा उपभोक्ता अपने भोजन का उपभोग करता है। तो उपभोक्ता अपने भोजन का उपभोग करता है प्रकाश संश्लेषण के लिए, गलत लग रहा है। आगे देखें तो चार कह रहा है कि वियोजक अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित करता है, ये भी गलत है। ये उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो ए और दो दोनों सही है दोस्तों। तो इस तरह से इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या कर देखते हैं, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा उपभोक्ता जो होगा, यहाँ उपभोक्ता न होकर कोई उत्पादक होता तो सही था कि उत्पादक जो है अपने भोजन का उपभोग करते हैं, तो उत्पादक जैसे उत्पादक में आ जाएगा हरे घास पौधे, लेकिन उपभोक्ता हम लोग क्या है, मनुष्य एक उपभोक्ता है, तो प्रकाश संश्लेषण से थोड़ी ना हम लोग को भोजन मिल जाता है, तो ये गलत है। और वियोजक अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित करते हैं, ये भी गलत है। तो ये और बी दोनों सही है, व्याख्या में देखेंगे क्लियर हो जाएगा। चलिए, पारिस्थितिक तंत्र जो है इकोसिस्टम शब्द का प्रथम प्रयोग जो है ए जी टॉन्सले के द्वारा किया गया था, जो 1935 में किया गया था। पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत जैविक संगठनों को दो प्रमुख भागों में विभाजित किया जाता है, एक होता है स्वपोषी संगठक, एक होता है परपोषी संगठक। स्वपोषी संगठक जो होते हैं वे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण तथा रसायन संश्लेषण के द्वारा अपना आहार स्वयं निर्मित करते हैं, जिसको स्वपोषी कहा जाता है। जैसे कि हरे पेड़ पौधे घास जो होते हैं स्वपोषी के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि अपना भोजन जो है प्रकाश संश्लेषण और रासायनिक संश्लेषण के द्वारा स्वयं वो निर्मित करते हैं। तथा उपभोक्ता परपोषी जीव होता है। उपभोक्ता जैसे हम लोग क्या हैं, हम लोग मनुष्य हो गए, गाय बैल भैंस बकरी जो हो गया, ये सब परपोषी यानी दूसरे पर हम लोग आश्रित हैं, तो ये हो जाएंगे परपोषी। ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं और वियोजक अकार्बनिक पदार्थ को जो है कार्बनिक को अकार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित करते हैं। तो याद रखिएगा वियोजक जो होते हैं वो कार्बनिक पदार्थ को अकार्बनिक में परिवर्तित करते हैं, और यहाँ पर उल्टा दिया दिया था कि अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक में परिवर्तित करते हैं, तो इसलिए दोनों गलत है, बाकी ये दो सही था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि इकोसिस्टम के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है।
ऑप्शन ए कह रहा है कि प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक पर न्यूनतम रूप से आश्रित है। बी कह रहा है कि प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादकों से संख्या में अधिक होते हैं। सी कह रहा है कि उत्पादक जो है प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक हैं और डी कह रहा है कि द्वितीय उपभोक्ता जो है अधिकतम होने के साथ साथ बहुत ही शक्तिशाली हैं। तो कभी भी ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि इस टाइप से अगर क्वेश्चन पूछे रहेगा तो कभी भी जो होता है वो उत्पादक से कोई बड़ा नहीं हो सकता है, क्योंकि उत्पादक ज़्यादा रहेगा तभी तो उसको उपभोग करने वाले अगर संख्या की श्रृंखला बनी रहेगी। मान लीजिए कि उत्पादक कम है, उत्पादक मान लीजिए कि आपका घास का एरिया है तीस किलोमीटर और उस, उसका भक्षण करने वाले साठ किलोमीटर एरिया में है, तो कहाँ से पूर पाएगा? फिर आधे से जनसंख्या तो मर जाएगी, उसकी श्रृंखला खत्म हो जाएगी। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो इस तरह से अगर देखें तो सी आपका सही होगा कि उत्पादक जो होंगे प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक है। कभी भी ध्यान में रखिएगा, उत्पादक यानी कि जो उत्पादक घारे घास पेड़ पौधे जो भी है वो कभी भी ज़्यादा ही रहेंगे तो तो प्राथमिक उपभोक्ताओं को भोजन उपलब्ध होगी। और प्राथमिक उपभोक्ता अगर मान लीजिए कि ज़्यादा हो जाएंगे तो उत्पादक ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि इन लोग इतना खा जाएंगे तो फिर उत्पन्न होगा ही नहीं। तो बाद में देखिए अगर श्रृंखला खराब हो जाएगी तो ओबियसली जब इनको भोजन नहीं मिलेगा तो प्राथमिक उपभोक्ता मर जाएगा। उसी प्रकार प्राथमिक उपभोक्ता जो है वो कभी भी द्वितीय उपभोक्ता से जो होंगे वो क्या होंगे, ज़्यादा ही होंगे। अगर द्वितीय उपभोक्ता ज़्यादा होंगे तो प्राथमिक उपभोक्ता ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। कारण क्या है, क्योंकि उनका सबको खा के ख़त्म कर देगा। तो ऑब्वियसली कि प्राथमिक उपभोक्ता खत्म होगा तो द्वितीय उपभोक्ता भी मर जाएगा भूख से, फिर बाद में जब खत्म हो जाएगा तो। इसी चलते कभी भी पहले वाले की संख्या हमेशा ज़्यादा रहेगी, इसको ध्यान में रखिएगा। क्या व्याख्या है, चलिए देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि पारिस्थितिक तंत्र में प्रत्येक पोषक स्तर से आगे बढ़ने पर ऊर्जा का ह्रास होती है। याद रखिएगा कि प्रत्येक स्तर में बढ़ते हैं जैसे वैसे ऊर्जा का ह्रास होते है। इसी कारण उत्पादकों की संख्या जो होंगी उपभोक्ताओं से अधिक होती है। याद रखिएगा जो भी उत्पादक है उसकी संख्या हमेशा जो है उपभोक्ताओं से अधिक होती है। और पारिस्थितिक तंत्र में शाकाहारियों की संख्या जो है मांसाहारियों से अधिक होती है, ये भी ध्यान में रखिएगा। कभी भी पारिस्थितिक तंत्र में शाकाहारियों की संख्या कम नहीं होगी, क्योंकि शाकाहारियों की संख्या कम हो जाएगी और मांसाहारियों की संख्या जो होंगी वो अधिक हो जाएंगी, तो एक श्रृंखला गड़बड़ा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है? तो कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र में देखिए तो धान का खेत, बी कह रहा है वन, सी कह रहा है घास का मैदान और डी हो जाएगा झील। तो बहुत आसान है कि कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र यानी जो मानव द्वारा बनाया गया परितंत्र है उसे कृत्रिम कहेंगे, और इसके अंतर्गत देखें तो धान का खेत, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी धान का खेत को देखें तो हम लोग बनाते हैं, जबकि वन नहीं बनाते हैं, ना घास का मैदान बना सकते हैं और ना झील बना सकते हैं। तो ये सब गलत है। बाकी ये जो है आपका कृत्रिम परितंत्र तंत्र के अंतर्गत आता है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि वन, झील तथा घास का मैदान प्राकृतिक परितंत्र है। वन भी, झील भी और घास का मैदान भी।
ये सब प्राकृतिक परितंत्र है, जबकि धान का खेत जो है मानव निर्मित कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है, याद रखिएगा। जबकि धान का खेत जो है मानव निर्मित के द्वारा कृत्रिम परितंत्र पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत आता है। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है? ये हो जाएगा मरुस्थलीय, बी हो जाएगा घास का मैदान, सी हो जाएगा पर्वतीय और डी हो जाएगा समुद्रीय। बहुत आसान है दोस्तों, आपको फट से बन गया होगा कि एक पारिस्थितिक तंत्र जो है पृथ्वी का सर्वाधिक क्षेत्र में फैला हुआ है तो हो जाएगा समुद्री पारिस्थितिक तंत्र। क्योंकि आपको पता है कि पूरे देखें तो पृथ्वी का उनतीस प्रतिशत ही स्थल है, बाकी अगर देखें तो इकहत्तर प्रतिशत में जल है। तो ऑब्वियसली समुद्र अगर पूरे जल की भी मात्रा को देखें, अगर सौ परसेंट जल को हम लोग मानते हैं तो संतानवे परसेंट जल तो आपका समुद्र में है, बाकी तीन परसेंट नदी झील तालाब में है और कुछ भू सतही जल के रूप में है, उसमें तीन प्रतिशत आते हैं। लेकिन जो देखें तो सौ लीटर में अगर जल में संतानवे लीटर आपके समुद्र के पास ही जल है, इस चीज़ को समझिएगा। इसीलिए समुद्री जो परितंत्र है वो सबसे बड़ा परितंत्र है हमारे पृथ्वी का, तो डी सही हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। पृथ्वी का लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जलीय परितंत्र यानी पारिस्थितिकी तंत्र का विस्तार है, अतः यह तंत्र जो है विश्व का सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है। यानी कि जो जलीय परितंत्र है उसमें जलीय के अंतर्गत भी देखें तो समुद्री जो परितंत्र है वो सबसे बड़ा, समुद्री परितंत्र सबसे बड़ा पृथ्वी का परितंत्र आता है। अगर जलीय पूछेगा तो जलीय, और अगर जलीय ना रहे तो समुद्री रहे तो समुद्री मारिएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक विश्व का विशालतम पारिस्थितिक तंत्र है? वही क्वेश्चन रिपीट हो गया। चलिए ऑप्शन ए कह रहा है समुद्र, बी कह रहा है घास का मैदान, सी कह रहा है वन और डी कह रहा है पर्वत। तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है दोस्तों कि समुद्र विश्व का विशालतम परितंत्र आपका समुद्र है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि समुद्र विश्व का विशालतम परितंत्र है और पृथ्वी पर विघमान जलमंडल यानी होता है हाइड्रोस्फीयर का लगभग संतानवे प्रतिशत भाग जो है समुद्री जल होता है। यानी जितना भी जलमंडल यानी पूरे जल जितने भी पृथ्वी पर है उसका संतानवे प्रतिशत जो है आपके समुद्र के पास है तथा यह पृथ्वी के लगभग सत्तर प्रतिशत सतह के ऊपर विस्तृत है। यानी अगर देखें दोस्तों तो ये पृथ्वी हो गया, इसमें अगर देखें तो आपका सत्तर प्रतिशत यानी इसे हम लोग इकहत्तर पढ़ते हैं तो सत्तर प्रतिशत आपका जल है और सत्तर प्रतिशत में मान लीजिए कि सौ लीटर जो जल है उसमें से आपका संतानवे लीटर जो जल है आपके समुंदर के पास है और तीन जो लीटर की बात कर रहे हैं वो आपके नदी, जल, झरना और भूसतही जल, कुआं, तालाब, ये सब में आपका तीन प्रतिशत जल है। और तीन प्रतिशत में देखिए दोस्तों तो अढ़ाई प्रतिशत जो जल है वो पीने योग्य है, यानी सौ लीटर में हम लोग के पास पीने के लिए मात्र अढ़ाई लीटर ही जल है।
जल दिखता बहुत ज़्यादा है लेकिन हम लोग के लिए उपयोगी नहीं है। अब समुद्र का पूरा जल खारा है और बड़े-बड़े जो तालाबें हैं, झीलें हैं, अधिकतर जो हैं वो जल खारे ही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? सागरीय, बी कह रहा है वन, सी कह रहा है पर्वतीय और डी कह रहा है मरुस्थलीय। तो याद रखिएगा जो सबसे बड़ा होगा वो सबसे स्थिर होगा, आपको पता होगा। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए तो सागरीय यानी महासागर का जो पारिस्थितिक तंत्र है वो सबसे स्थिर होता है, इसमें कोई परिवर्तन जल्दी नहीं आता है। चलिए देखते हैं। सागरीय यानी महासागर पारिस्थितिक तंत्र सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिक तंत्र है और सागरीय पारिस्थितिक तंत्र जो है अपनी रासायनिक संरचना के कारण स्थिर रहता है। यानी कि देखिए तो यहाँ पर इसकी जो रासायनिक संरचना है वो क्या होती है, एक ऐसा बना हुआ बहुत एरिया में होने के कारण यह स्थिर होती है, इसमें बदलाव नहीं होता है। जबकि सागरी जल जो होता है, सागरी जल खारा यानी होता है साइलेंस होने के साथ ही घुलित ऑक्सीजन यानी होता है डिसॉल्वेड ऑक्सीजन प्रकाश व तापमान के स्थिर रहने के कारण सबसे स्थिर तंत्र होता है। यानी इसमें जो ऑक्सीजन की मात्रा घुलित है और जो खारापन है, और देखिए दोस्तों तो इसमें प्रकाश और तापमान जो मिल रहा है वो रेगुलरिटी इतना है चीज़, और इतनी ज़्यादा विशाल संख्या में है ना उसमें खारापन कम होगा और ना ही जल्दी से ऑक्सीजन कम होगा, इसलिए एक स्थिर है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा, यानी कि निम्न में से कौन सा एक पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में मदद नहीं करता है? ये हो जाएगा वनों को काटना, बी हो जाएगा वन रोपण, सी हो जाएगा वर्षा का जल प्रबंधन और डी हो जाएगा जीवमंडल भंडार। तो यहाँ पर अगर देखें तो पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने में मदद नहीं करेगा। कौन नहीं करेगा दोस्तों? तो साफ साफ दिख रहा है वनों को काटना। अगर आप वन को काटेंगे तो पारिस्थितिक तंत्र का संतुलन बिगड़ेगा, बनेगा नहीं, तो बनाने में मदद नहीं करेगा, वो हो जाएगा वनों को काटना। और बाकी अगर देखें तो आपके बनाने में मदद करता है, जैसे वन का रोपण, वन रोपण करेंगे तो पारिस्थितिक तंत्र अच्छा रहेगा, उसका जो साइकिल है अच्छा रहेगा। वर्षा जल प्रबंधन, वर्षा के जल को अगर प्रबंधन करते हैं, संरक्षण करते हैं तो ये भी हमारे लिए लाभदायक है। और जीवमंडल भंडार, जीव की जो एरिया है उनकी भंडार है, रहने की है क्षमता, ये भी अगर देखें तो पारिस्थितिक संतुलन के लिए उपयोगी है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। वनों को काटना पर्यावरणीय संतुलन को बनाए रखने में मदद नहीं करता है, ये साफ साफ है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित सॉरी दोस्तों, भारत में पारिस्थितिक असंतुलन का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख कारण है? भारत में पारिस्थितिक असंतुलन का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख कारण है? ये हो जाएगा वनोन्मूलन करना, बी हो जाएगा मरुस्थलीकरण, सी हो जाएगा बाढ़ एवं अकाल और डी हो जाएगा वर्षा का परिवर्तनता, यानी वर्षा का परिवर्तनता, यानी वर्षा का परिवर्तन, यही समझिए। तो भारत में पारिस्थितिक असंतुलन के में अगर सबसे कोई प्रमुख कारण है तो हम मानते हैं वनोन्मूलन, यानी कि वन की कटाई। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए तो ये आपका सही हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में साफ साफ कह रहा है कि भारत में पारिस्थितिक असंतुलन का मूल कारण वनोन्मूलन है, यानी वन की कटाई करना, वनों का डिहाइड्रेशन करना, वनों को सफैया करना, जबकि मरुस्थलीकरण, बाढ़, अकाल और वर्षा की परिवर्तनीय जो परिवर्तनीयता है इसके गौण कारणों में से एक है, यानी कि गौण जो कारण है यानी कि थोड़ा सा उससे कम है जितना वनों के कटाई से ज़्यादा नुकसान है। तो इसको थोड़ा सा समझिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है? लकड़ी काटना, सामाजिक वानिकी से, वन महोत्सव से और वनरोपण से। ये भी बहुत आसान है कि पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है किसे, तो लकड़ी काटने से। लकड़ी काटने से तात्पर्य है जंगल को काटने से। जंगल काट रहे हैं यानी पेड़ पौधे आप काट रहे हैं, इससे आपका प्राकृतिक जो है, प्राकृतिक में पारिस्थितिक संतुलन वो बिगड़ रहा है। तो इसका व्याख्या देखिएगा दोस्तों, तो पारिस्थितिक असंतुलन का मूल कारण वनोन्मूलन यानी लकड़ी काटना है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका पारिस्थितिकी संतुलन से संबंध नहीं है? ऑप्शन ए कहता है जल प्रबंधन, बी कहता है वन रोपण और सी कहता है औद्योगिक प्रबंधन और डी कहता है वन्यजीव सुरक्षा। तो पारिस्थितिक संतुलन से संबंध नहीं है किसका हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पर आपका औद्योगिक प्रबंधन इसका संबंध नहीं है। बाकी देखिए तो आपका सभी से संबंध है, यानी जल प्रबंधन कीजिए, वन रोपण कीजिए, वन्य जीव की सुरक्षा कीजिए, इन सभी का संबंध जो है प्राकृतिक संतुलन से संबंध जो है नहीं है। बाकी औद्योगिक प्रबंधन का जो संबंध जो है आपका इससे नहीं है। बाकी अगर जल प्रबंधन देखिए जैसे प्राकृतिक संतुलन बनेगा, वन रोपण से भी बनेगा और वन्य जीव सुरक्षा से भी बनेगा। लेकिन अगर गौण रूप में देखा जाए तो औद्योगिक प्रबंधन से भी प्राकृतिक संतुलन को बनाया जा सकता है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि जल प्रबंधन, वन रोपण एवं वन्य जीव सुरक्षा से पारिस्थितिक संतुलन सकारात्मक रूप से प्रभावित होता है। यानी कि ये देखिए तो इससे क्या होगा कि आपका एक अच्छा ग्रोथ होगा और इससे लगाने से आपकी जो है उसको विकसित होगा, यानी प्राकृतिक संतुलन जो होगा वो संतुल्य होगा, उसका बढ़ावा मिलेगा।
जबकि औद्योगिक प्रबंधन से पारिस्थितिकी संतुलन का कोई संबंध नहीं है, यानी कि इससे देखें तो कोई भी इसका संबंध देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आपका आंसर जो सी राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न है दोस्तों कि किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता है कहलाती है। ऑप्शन ए कह रहा है कि जनसंख्या, बी कहता है कि वहन क्षमता, सी कहता है संख्या एवं जैव द्रव्यमान के पैरामीटर, और डी कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किसी भी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जो है वो आपका हो जाएगा वहन क्षमता कहलाता है। याद रखिएगा, जिसे पर्यावरण का समर्थन कर सकता है वो कहलाती है वहन क्षमता। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि वहन क्षमता अथवा जनसंख्या वहन क्षमता यानी क्राइंग कैपेसिटी किसी भौगोलिक क्षेत्र के परितंत्र में किसी जीवधारी प्रजाति की उस अधिकतम संख्या यानी उस अधिकतम जनसंख्या के रूप में परिभाषित की जाती है जिसे उस परितंत्र के संसाधन जो हैं पोषक प्रदान कर सकते हैं। यानी कि याद रखिएगा दोस्तों कि वहन क्षमता या जनसंख्या वहन क्षमता किसी भौगोलिक क्षेत्र के परितंत्र में किसी जीवधारी प्रजाति की उस अधिकतम जनसंख्या के रूप में परिभाषित की जाती है, यानी सबसे अधिकतम जनसंख्या के रूप में परिभाषित की जाती है जिसे उस परितंत्र के संसाधन पोषण प्रदान कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव के द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है। ऑप्शन ए कह रहा है दोस्तों कि संक्रमिका यानी इकोटोन, बी कहता है पारिस्थितिक कर्मता, सी कहता है आवास और डी कहता है आवास क्षेत्र। याद रखिएगा कि किसी भी पद केवल जीव के द्वारा ग्रहण किए गए हैं और जो दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यशील भूमिका का वर्णन करता है, उसे जो कहा जाएगा वो कहा जाएगा पारिस्थितिक कर्मता, यानी बी आपका सही हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है दोस्तों कि पारिस्थितिक कर्मता पद द्वारा केवल किसी जीव के द्वारा ग्रहण किए गए स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मकता भूमिका का भी वर्णन किया जाता है। तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। ये प्रश्न कर रहा है दोस्तों कि एक खाद्य स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के खाद्य श्रृंखला में विभिन्न घटकों का सही क्रम है। तो यहाँ पर अगर सही क्रम देखेंगे दोस्तों तो ए कह रहा है कि घास, टिड्डा, मेढक, सर्प, बी कह रहा है कि घास, टिड्डा, सर्प, मेढक। यहाँ पर सी कह रहा है कि टिड्डा, मेढक, घास और सर्प, और डी कह रहा है कि टिड्डा, सर्प, मेढक और घास। तो एक खाद्य श्रृंखला को अगर सही क्रम में देखें दोस्तों तो कभी भी खाद्य श्रृंखला का प्रारंभिक स्तर जो होता है वो घास होता है। तो यहाँ पर तो ये हो गया कि आपका सी और डी ऑप्शन खत्म हो गया, बाकी ए बी में आप कंफ्यूजन रहेगा। तो घास के बाद कौन सा आएगा? तो घास को कौन खाता है? टिड्डा खाता है। और टिड्डा को कौन खाएगा दोस्तों? तो मेढक खाएगा। और मेढक को कौन खाएगा? तो सर्प खाएगा। जबकि बी ऑप्शन में देखेंगे तो आपका गलत दिखा रहा है कि घास, टिड्डा, टिड्डा के अगर देखें तो दोस्तों सर्प खाएगा, लेकिन सर्प को मेढक नहीं खाएगा। तो इस तरह से इस श्रृंखला यहाँ पर गलत हो जाता है। तो आपका आंसर ए बिल्कुल सही है। चलिए इसकी श्रृंखला को समझते हैं और यहाँ पर व्याख्या में कि खाद्य श्रृंखला में विभिन्न घटकों का सही क्रम इस प्रकार है। पहला आ जाएगा आपका घास। घास क्या है? उत्पादक है, यानी प्राथमिक अगर कहीं देखें कोई चीज़ का तो उत्पादन जो होता है वो घास होता है। आप देखें तो बारिश होती है और घास अपने आप उत्पन्न हो जाता है मिट्टी पर, तो घास जो है उत्पादक है। और उत्पादक के बाद टीडा जो है आपका प्राथमिक उपभोक्ता। घास के छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो घास को उपभोग करते हैं, खाते हैं, तो हो जाएंगे आपका प्राथमिक उपभोक्ता। इसके बाद देखिए तो उस कीड़े को खाने वाले कौन होता है? मेढक होता है। ये हो जाए आपका द्वितीय उपभोक्ता। और मेढक को कौन खा जाएगा दोस्तों? तो तृतीय उपभोक्ता, जिसको सर्प कहते हैं। तो इस तरह से घास, टिड्डा, मेढक और सर्प एक खाद्य श्रृंखला में इस तरह से क्रम जो है इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? ये कह रहा है कि घास, गेहूं और आम। बी कह रहा है कि घास, बकरा, फिर आदमी। सी कहता है कि बकरा, कौवा, हाथी। इसके बाद डी कहता है कि घास, मछली और बकरा। ई कहता है कि इनमें से कोई नहीं। तो बहुत आसान है, देखिए अगर इसको बढ़िया से समझिएगा तो श्रृंखला बनाना बहुत आसान है। श्रृंखला बनाने में सबसे पहला चीज़ आता है आपका घास, तो आपका ये दोनों तो खत्म हो गया। घास के बाद अगर देखिए तो घास के बाद गेहूँ, गेहूँ के बाद आम, ये गलत हो जाएगा क्योंकि आम जो है गेहूँ भी पौधा है, आम का भी एक पौधा ही होता है। यहाँ पर देखें तो घास, बकरा, आदमी, बी बिल्कुल सही बैठ रहा है दोस्तों कि घास को कौन खाता है? बकरा खाएगा और बकरा को आदमी खाता है, ये बिल्कुल सही। जबकि डी अगर देखेंगे ऑप्शन तो डी कह रहा है कि घास, घास को मछली नहीं खाता है दोस्तों, मछली कीड़ा मकोड़ा खाता है, घास को नहीं खाता है, तो यही गलत हो जाएगा। इस तरह से आपका बी जो है सही हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। प्रश्नानुसार दिए गए विकल्पों में घास, बकरा, आदमी ही खाद्य श्रृंखला का सही क्रम में प्रतिबंधित करता है। खाद्य श्रृंखला का क्रम क्रमशः प्राथमिक उपभोक्ता, प्राथमिक प्राथमिक उत्पादक, इसके बाद प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता और तृतीय उपभोक्ता होता है। इसमें घास जो है प्राथमिक उत्पादक होता है, यानी कि उत्पादक समझ रहे हैं, उपभोक्ता उत्पादक में अंतर होता है दोस्तों, हमेशा ध्यान। उपभोक्ता यानी कि दूसरी चीज़ का जो उपभोग कर रहा है, उत्पादक यानी कि स्वयं उत्पन्न हो रहा है। तो यहाँ पर प्राथमिक उत्पादक के बाद फिर बकरा जो होगा प्राथमिक उपभोक्ता होगा और आदमी जो होगा वो द्वितीय उपभोक्ता होगा। इस तरह से सही है। आगे बढ़ते हैं।
निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? तो बहुत आसान होगा दोस्तों, इसको समझ गए होंगे। ऑप्शन के अनुसार अगर देखें तो घास, गेहूं, आम, ये गलत हो जाएगा। बी कह रहा है कि घास, बकरी तथा मानव, ये बिल्कुल अगर बी ऑप्शन की देखें तो ये सही हो जा रहा है, इसलिए बी ही को डायरेक्ट टिक मारते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलिए बी सही आंसर है। और बी में कह रहा है कि घास, घास के बाद बकरा, फिर मानव आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं। यानी कि सी जी पी एस सी में देखें दोस्तों तो दो बार रिपीट हो गया, 2016 के प्री में पूछा और 15 के प्री में क्वेश्चन रिपीट हुआ है। देखिए पंद्रह दो हज़ार सोलह में ही क्वेश्चन है और पंद्रह में भी क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से पारिस्थितिक तंत्र का कौन सा एक जीवीय संगठक नहीं है? ऑप्शन ए कह रहा है कि वायु, ऑप्शन बी कह रहा है वनस्पति, सी कह रहा है जीवाणु और डी कह रहा है जानवर। तो बहुत आसान, बहुत आसान शब्दों में समझ गए होंगे कि निम्नलिखित में से पारिस्थितिक तंत्र का कौन सा एक जीवीय संगठक नहीं, यानी कौन सा एक जीव के अंतर्गत नहीं आता है। तो आपका डायरेक्ट दिख रहा है वायु जो है जीव के अंतर्गत नहीं आएगा, बाकी वनस्पति भी जीव के अंतर्गत आएगा, जीवाणु भी, कीड़े मकोड़े सब जीव बैक्टीरिया वगैरह जितने भी सब आएंगे, और जानवर भी जीव के अंतर्गत आएगा। तो इस तरह से वायु जो है जीव के अंतर्गत नहीं आएगा, तब का ए सही हो जाएगा। चलिए व्याख्या देखते हैं। जीवित संगठक यानी होता है बायोटिक कंपोनेंट्स, ऐसी जीवित वस्तुएं हैं जो एक पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करती है। वायु जो है जीवित संगठक नहीं है। चलिए प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न कह रहा है कि परितंत्रों में खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये कह रहा है कि खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिसमें जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे के आहार द्वारा पोषित होती है। दूसरा का खाद्य श्रृंखला एक जाति की समष्टि के अंतर्गत पाई जाती है। और तीसरा कह रहा है कि खाद्य श्रृंखला उस प्रत्येक जीव की संख्या का जो दूसरों के द्वारा खाई जाती है निर्देशन करती है। तो इसमें अगर देखें दोस्तों तो हमको एक कथन सही लग रहा है। ए में कह रहा है कि खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिसमें जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे के आहार के द्वारा पोषित होती है। ये बिल्कुल सही है कि जो जीव होंगे उसका एक श्रृंखला हो गया और एक दूसरे के आहार के द्वारा पोषित होते हैं, यानी एक दूसरे को भोजन करते हैं और अपने आप को पोषित करते हैं, यानी ऊर्जा लेते हैं। तो ये बिल्कुल सही है। चलिए इसकी कथनों में कौन सा सही है, तो आपका कथन दिख रहा है कि ये सही है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का अंतरण जो है क्रमबद्ध स्तरों के एक श्रृंखला में होता है जिसे खाद्य श्रृंखला कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र के विभिन्न जीव यानी पेड़ पौधे एवं जंतु अपनी पोषक संबंधी आवश्यकताओं के अनुसार एक दूसरे पर निर्भर होते हैं।
तो याद हो गया होगा दोस्तों, पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न जो जीव होते हैं यानी पेड़ पौधे जंतु अपनी पोषक संबंधी आवश्यकताओं के अनुसार ही एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। यानी कि हम पोषण नीचे वाले से ले रहे हैं, हमारा हमारा से पोषण कोई और ले रहा है, तो एक होते एक श्रृंखला होती है जिसे एक दूसरे को सब कोई पोषित कर रहा है। हाँ चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों कि एक पारिस्थितिक तंत्र में निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक उपभोक्ता है? नीचे दिए कूट का सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए में कहता है कि चींटी, बी कह रहा है हिरण, सी में यहाँ पर मतलब एक दो तीन चार है, तीसरा में है लोमड़ी और चौथा में है बाघ। और कूट का मिलाना है कि इसमें से प्राथमिक उपभोक्ता है, कूट का सही कथन में चयन कीजिए। तो प्राथमिक उपभोक्ता में आप चयन कीजिए कि कौन कौन है। तो आपका जो चींटी है दोस्तों ये प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आता है और हिरण भी प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि हिरण जो होता है वो भी घास खाता है और चींटी जो होते हैं वो भी कीड़े मकोड़े घास ही खाते हैं चींटी लोग। जबकि लोमड़ी जो होता है ये लोमड़ी यानी सियार जो है वो क्या खाता है तो देखें तो छोटे छोटे जानवरों को खाता है, बड़े बड़े जो जानवर मिल गए मरा हुआ तो उसको भी खा लेता है। और बाघ भी है देखें तो ये भी दोनों मांसाहारी है, यानी कि लोमड़ी और बाघ जो है ये तृतीय उपभोक्ता है, जबकि प्राथमिक उपभोक्ता में आपका चींटी और हिरण आ जाएगा। तो इस तरह से आपका कूट जो है ए जो है एक और दो दोनों सही है। आइए व्याख्या को देखते हैं। किसी खाद्य श्रृंखला में मुख्यतः शाकाहारी प्राणी ही प्राथमिक उपभोक्ता के श्रेणी में आते हैं। याद रखिएगा कि जो प्राथमिक उपभोक्ता होंगे वो शाकाहारी जो होंगे वही अंतर्गत आएंगे, यानी जो शाकाहारी प्राणी प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत रखा जाता है। दिए गए विकल्पों में हिरण जो है शाकाहारी प्राणी है, अतः प्राथमिक उपभोक्ता है। चींटी जो है अपघटक होते हैं, यानी होता है जो डिकम्पोजर, यानी कोई चीज़ जो मरता सड़ता गलता है यानी उसको डिकम्पोजर करके उसी में से ऊर्जा लेता है, तथा प्राथमिक उपभोक्ता दोनों की श्रेणी में आती है। चींटी जो है तब घटक के रूप में और प्राथमिक उपभोक्ता दोनों की श्रेणी में आती है एवं पौधों को खाकर सेलुलोज से ऊर्जा प्राप्त करती है। यानी पौधों को देखें तो छोटे-छोटे के जो पौधे होते हैं उसमें से खा करके ऊर्जा प्राप्त करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि कुछ कारणों वश यदि तितलियों की जाति यानी होता है स्पीसीज की संख्या में बड़ी गिरावट होती है तो इसका संभावित परिणाम क्या हो सकता है। ऑप्शन ए मतलब ए कथन में कहता है, ये कहता है कि कुछ पौधों को परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, कुछ कुछ पे पौधे में कवकीय संक्रमण प्रचंड रूप से बढ़ सकता है। तीसरा कहता है कि इसके कारण बरों, मकड़ियों और पक्षियों की कुछ प्रजातियों की समष्टि में गिरावट हो सकती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। चलिए सही उत्तर को चयन कीजिए। तो इसमें अगर देखें दोस्तों तो जो केवल एक और तीन जो आपका सही होगा। तो एक में क्या कहता है उसको थोड़ा सा देख लीजिए और तीन में क्या कहता है। कहता है कुछ पौधों के परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, और बिल्कुल पड़ सकता है दोस्तों। मान लीजिए कि अचानक बोल रहा है कि चींटियों की संख्या में, अचानक बोल रहा है कि चींटियों की संख्या जो होती है उसमें गिरावट होती है, तो उसे कुछ पौधों का परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। और तीसरा हम कहता है ऐसे के कारण देखें तो बोरों और मकड़ियों और पक्षियों की कुछ प्रजातियों में समष्टि में गिरावट हो सकती है। तो इस तरह से अगर देखें तो एक और तीन बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर इसका आंसर सी राइट हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। कह रहा है कि तितलियां कई पुष्पीय पौधों को परागण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, अतः इनकी संख्या में गिरावट से पौधों के परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तितलियां जो होती है खाद्य श्रृंखला में निम्न सदस्य यानी लोअर मेंबर के रूप में कार्य करती है, एवं बरे जो होती है मकड़ी, पक्षी, मेढक, सर्प इत्यादि का भोजन होता है। अतः तितलियों की संख्या में गिरावट से खाद्य श्रृंखला पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तो यही इसका क्वेश्चन था, तो थोड़ा टफ रहता ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि खाद्य श्रृंखला यानी फूड चेन में मानव है। एक ऑप्शन ए कह रहा है कि एक निर्माता है, बी कह रहा है कि केवल प्राथमिक उपभोक्ता है, सी कह रहा है कि केवल द्वितीय उपभोक्ता है, और डी कह रहा है प्राथमिक एवं द्वितीय उपभोक्ता है। तो खाद्य श्रृंखला में फूड चेन में मानव जो है दोस्तों प्राथमिक एवं द्वितीय दोनों उपभोक्ताओं के अंतर्गत आता है, क्योंकि मानव जो है कुछ मानव शाकाहारी हैं और कुछ जो मानव हैं शाकाहारी विथ मांसाहारी यानी दोनों को ग्रहण करते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग सर्वाहारी कहते हैं, यानी कि सादा भोजन भी करता है और वो मांसाहारी भोजन भी करता है। तो इसमें अगर देखें तो मानव जो होंगे प्राथमिक और द्वितीय दोनों उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। साग सब्जियों का सेवन करने वाले मनुष्य जो है प्राथमिक उपभोक्ता हैं, जबकि मांसाहारी होने पर उसे द्वितीय उपभोक्ता की श्रेणी में रखा जाएगा। तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं, कौन कौन होते हैं? तो फाइटोप्लैंक्टन, बी कहता है समुद्री अपतृण, सी कहता है कि समुद्री आवृतबीजी, और डी कहता है जलीय बायोफाइट्स। तो अगर इसमें देखा जाए दोस्तों तो आपका ये जो दिख रहा है कि फाइटोप्लैंक्टन्स जो होता है यह समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक के रूप में जाना जाता है। इस तरह से ये आपका सही हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। समुद्री खाद्य श्रृंखला में फाइटोप्लैंक्टन्स मुख्य प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा ऊर्जा उत्पन्न करते हैं और पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित ऑक्सीजन की अधिकतर मात्रा के लिए फाइटोप्लैंक्टन्स की उत्तरदायी होता है। तो इस तरह से देखिएगा, थोड़ा वर्ड कठिन है, इसको थोड़ा समझ के पढ़ लीजिएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि पारिस्थितिक तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है?
याद रखिएगा दोस्तों, उत्पादक घटक पूछ रहा है। ऑप्शन में कह रहा है कि गाय, बी कह रहा है कि मोर और डी कह रहा है और सी कह रहा है घास और डी कह रहा है हरे पौधे। तो याद रखिएगा कि पारिस्थितिक तंत्र के जैविक घटकों में उत्पादक जो होता है वो कभी भी हरे पौधे ही होते हैं। और उपभोक्ता अगर पूछता है तो इसमें देखिए तो आपका फट से हम लोग मार देते गाय, क्योंकि प्राथमिक उपभोक्ता में गाय आते, गाय कभी भी मांस नहीं खाती, कभी ये घास ही खाती है, तो ये प्राथमिक उपभोक्ता में गाय रखा जाएगा। तो आप उत्पादक पूछ रहा है तो उत्पादक में आपका हरे पौधे आ जाएंगे, डी सही हो। चलिए व्याख्या को देखते हैं। जैविक घटकों में से हरे पौधे उत्पादक घटक के अंतर्गत आते हैं। हरे पौधे सूर्य प्रकाश का उपयोग करके प्रकाश संश्लेषण की विधि के द्वारा अपना आहार स्वयं निर्मित करती है। तो याद रखिएगा कि जो हरे पौधे होते हैं वो क्या करते हैं कि इसको सूर्य की प्रकाश की रोशनी चाहिए और उसके द्वारा ये देखिए तो ऊर्जा का निर्माण करती है और अपने आप ही विकसित होती है, बढ़ती है। तो कभी भी उत्पादक में आपका हरे पौधे ही आते हैं। तो प्राथमिक उत्पादक और प्राथमिक उपभोक्ता दोनों को ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है कि प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं शाकाहारी जंतु, बी हो जाएगा मांसाहारी जंतु, सी हो जाएगा सर्वभक्षी जंतु और डी हो जाएगा हरित पादप। तो यहाँ पर प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं तो ये हो जाएगा आपका हरित पादप, यानी प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत कौन आते हैं तो हरित पादप आते हैं, क्योंकि बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों, प्रथम पोषक शाकाहारी जंतु नहीं आएंगे, मांसाहारी जंतु नहीं आएंगे और सर्वभक्षी जंतु नहीं, हरित जो पादक आएंगे वो प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। चलिए देखते हैं। वे सभी पौधे जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं वो प्राथमिक पोषक या उत्पादक कहलाते हैं। तो याद रखिएगा कि जो पौधे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन निर्मित कर रहे हैं वो प्राथमिक पोषक या उत्पादक कहलाते हैं। जबकि अगर आपको डाउट हो रहा होगा दोस्तों कि शाकाहारी जंतु, तो शाकाहारी जंतु जो है उपभोक्ता है, आपको हमेशा ध्यान में रखना है। ये पोषक स्तर नहीं होते, प्रथम पोषक स्तर नहीं होते, बल्कि ये प्रथम पोषक स्तर को खा करके शाकाहारी जो जंतु है वो अपना ऊर्जा लेते हैं। तो इस तरह से देखें तो ये उपभोक्ता के अंतर्गत आ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि जैविक एवं अजैविक घटकों के मध्य बिचौलिया का कार्य करते हैं। ए हो जाएगा परजीवी, बी हो जाएगा वियोजक, सी हो जाएगा उत्पादक और डी हो जाएगा उपभोक्ता। तो जैविक एवं अजैविक घटकों के मध्य जो होते हैं बिचौलिया का कार्य करते हैं, ये हो जाएगा आपका उत्पादक। तो ध्यान में रखिएगा जो उत्पादक होते हैं, उत्पादक यानी उपभोक्ता नहीं, ध्यान में रखना कि उत्पादक अभी जैविक एवं अजैविक घटकों के मध्य जो है बिचौलिया का काम कौन करता है, तो उत्पादक करते हैं। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं।
वे सभी पौधे जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं उत्पादक कहलाते हैं, ये पता होगा। ये जैविक एवं अजैविक घटकों के मध्य जो होता है बिचौलिया यानी होता है इंटरमीडिएटर का कार्य करते हैं। याद रखिएगा बिचौलिया काम करते हैं, यानी कि एक दूसरे को रिलेशन स्थापित करते हैं जैविक और अजैविक घटकों के मध्य, क्योंकि एक और जहां ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं तथा मृदा से खनिज एवं पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, वहीं दूसरी ओर ये स्वयं उपभोक्ताओं यानी शाकाहारी एवं मांसाहारी एवं सर्वहारी जीवों के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भोजन के स्रोत के रूप में भी विद्यमान होते हैं। यानी कि एक ऊर्जा बनाते हैं और दूसरी बात देखें तो ऊर्जा बनाने के बाद ये दूसरे जीवों के लिए ये भोजन के रूप में खुद उपलब्ध हो जाते हैं। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, धान पैदा करते हैं भाई, तो प्राथमिक उपभोक्ता है, उप-, उत्पादक है कि धान का पौधा उगाए तो उससे हम लोग चावल लेते हैं तो हम लोग खाते हैं, साग सब्जी जितना है सब भाई ज़मीन से ही पैदा हो रही है, सभी घास पूरा से ही पैदा हो रही है, तो उसको लेकर के हम लोग भोजन प्राप्त कर रहे हैं जिससे हमें ऊर्जा मिल रही है। तो याद रखें हम लोग प्राथमिक उपभोक्ता हैं और द्वितीय उपभोक्ता यानी मांस खाते हैं उस समय हम लोग द्वितीय उपभोक्ता बन जाते हैं, लेकिन ऐसे हम लोग प्राथमिक उपभोक्ता में आते हैं। और जो उत्पादक आपको पता होगा, तो ये जो जैविक और अजैविक घटकों के बीच एक मध्य जो है रिलेशन स्थापित करता है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों कि पारिस्थितिक तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये कह रहा है कि स्वपोषी यानी स्वपोषण स्तर पर उत्पादक को प्राथमिक उत्पादक, प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है और द्वितीय उत्पादकता का संदर्भ जो है वो परपोषी यानी विषम पोषणजन्य स्तर से उत्पादन से है। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो बोला उपरोक्त में से कौन से सही है ये बताना है। तो यहाँ पर अगर ऑप्शन के अनुसार देखें केवल ए, केवल बी, सी का रहा है और बी, बी दोनों और डी का रहा है कि ना तो एक और ना ही दो। तो यहाँ पर आपका दोनों सही हो जाएगा, कथन सी आपका राइट है। क्या कहता है दोस्तों कि पारिस्थितिक तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो इसमें साफ साफ कह रहा है कि स्वपोषी स्तर पर उत्पादन को प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है। ये बिल्कुल सही है कि स्वपोषी यानी जो उत्पादक होते हैं उसको प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है, यानी जो स्वयं उत्पन्न हो रहे हैं। द्वितीय उत्पादकता का संदर्भ परपोषी से है, परपोषी यानी होता है विषम पोषण स्तर के उत्पादन से है। तो याद रखें द्वितीय उत्पादकता में क्या होता है कि प्राथमिक उपभोक्ता को अपघटित करके उसको खा करके द्वितीय उपभोक्ता का जो उत्पन्न हो रही है उसे कहा जाता है परपोषी, मतलब वो दूसरे पर आश्रित है। तो इस तरह से अगर देखें तो आपका एक और दो दोनों सही है। इसकी व्याख्या को देखते हैं दोस्तों तो बहुत लंबा चौड़ा व्याख्या है, चलिए आइए देख लेते हैं। पारिस्थितिक तंत्र में जैविक संगठनों के दो प्रमुख भागों में विभाजित किया जाता है। पहला हो जाता है कि स्वपोषी घटक और दूसरा हो जाता है परपोषी घटक। याद होगा कि जैविक घटकों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक स्वपोषी और एक हो जाता है परपोषी घटक। इसमें स्वपोषी जो घटक होता है वे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण तथा रासायनिक संश्लेषण के द्वारा अपना आहार स्वयं निर्मित करते हैं। यानी कि जो प्रकाश संश्लेषण यानी सूर्य की ऊर्जा के द्वारा जो अपना भोजन स्वयं बना रहा है उसे हम लोग बोलते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, यानी प्राथमिक उत्पादक कहलाते हैं, प्राथमिक पोषक या उत्पादक कहलाते हैं। वहीं द्वितीय उपभोक्ता परपोषी जंतु होते हैं जो स्वपोषी पौधे यानी प्राथमिक पौधे के द्वारा उत्पन्न जैविक तत्वों को अपना आहार ग्रहण करते हैं। यानी पहला चीज़ जो पौधे उत्पन्न हुए उसको खा करके जो अपना ऊर्जा उत्पन्न किए उसे कहा जाएंगे द्वितीय उपभोक्ता। और तृतीय उपभोक्ता में प्रायः क्या होता है कि द्वितीय उपभोक्ता के द्वारा उत्पन्न जैविक तत्वों से अपना आहार ग्रहण करते हैं, यानी द्वितीय उपभोक्ता को खा करके और ये अपना भोजन बनाएगा, उसे कहा जाएंगे तृतीय उपभोक्ता। ये क्लियर है, तो इसी चीज़ को बताया गया है। तो इसमें देखिए एक समझाया गया है। नीचे जो हो गया उत्पादक हो गया, जैसे कि सूर्य का प्रकाश, सूर्य के प्रकाश से रोशनी मिले और ये उत्पादक हो गया, यानी कि एक पौधा उससे उत्पन्न होता है, मिट्टी से पोषक तत्व लेता है, सूर्य से ऊर्जा मिलती है, इसे धीरे धीरे बड़ा होता है, बड़ा होकर के एक उत्पादक बन जाता है। उत्पादक के बाद देखिए जो प्राथमिक उपभोक्ता होगा ये क्या होगा, शाकाहारी, यानी कि पौधवा को खा जाएगा। अब इसके बाद देखिए तो जो शाकाहारी बन गया, यानी पौधा यहाँ पर गाय बैल भैंस बकरी कुछ हो गया, हिरन सिरन जो भी शाकाहारी है। इसके बाद उसको जो खा करके मांसाहारी, यानी द्वितीय उपभोक्ता हो जाएंगे मांसाहारी, इसको खा करके ऊर्जा इसको मिला। और यहाँ पर शीर्ष जो हो जाएंगे वो तृतीय, ये इसको भी खा के, जो द्वितीय को भी खा करके अगर देखें तीसरे को, यानी तृतीय उपभोक्ता में आपका शेर वगैरह आता है, जो कभी घास वगैरह चाहे दूसरा चीज़ खाता ही नहीं, वो हमेशा मांसे खाता है, कोई कीड़ा मकोड़ा नहीं खाता है वो, जैसे मेढक सांप का कुछ नहीं खाएगा, वो डायरेक्ट फिर मांसे खाएगा। तो ये तृतीय उपभोक्ता के अंतर्गत आ जाएगा। इस तरह उस ऊर्जा का देखें तो प्रवाह होता है प्राथमिक, यानी कि एक पौधा से ऊर्जा कहाँ तक गया दोस्तों, कि एक शेर तक की ऊर्जा चला गया, यानी कि तृतीय उपभोक्ता तक चला गया। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं कि निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित है। यहाँ पर ए है कि पर्वत सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है। बी कह रहा है कि अजैवीय अवयव यानी जीवाणु, और इसके बाद टी कह रहा है हरे पौधे पारिस्थितिक तंत्र, वर्षा ग्लोबल वार्मिंग। इनमें से कौन सा सही सुमेलित है ये बताना है। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो सही सुमेलित हमको लग रहा है कि ये जो सी है हरे पौधे पारिस्थितिक तंत्र, ये बिल्कुल सही है। जैसे पर्वत जो होता है सर्वाधिक स्थायी परितंत्र ये नहीं होता है, सर्वाधिक स्थायी परितंत्र जो होता है समुद्र होता है, और जैविक घटक और जीवाणु ये दोनों संबंध नहीं दिख रहा है। वर्षा जो होता है वो ग्लोबल वार्मिंग ये गलत है, वर्षा से ग्लोबल वार्मिंग नहीं होती है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग से क्या होती है, जब तापमान बढ़ता है तब ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो एक सब गलत है, जबकि सी आपका सही लग रहा है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं व्याख्या को। व्याख्या में कहा गया प्रश्नगत सभी युग्म पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित है, परंतु हरे पौधे पारिस्थितिक तंत्र का सही सुमेलित विकल्प हैं। यानी पारिस्थितिक तंत्र का सही सुमेलित विकल्प जो है आपका ये जो है आपका सी ऑप्शन देख रहा है कि हरे पौधे, ये बिल्कुल सही है।
आज के लिए इतना ही करते हैं दोस्तों, अगले वीडियो में इसको कंप्लीट कर देंगे क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन बचा हुआ है और बहुत लंबा हो जाएगा, इसीलिए देख रहे हैं कि वीडियो लंबा होता चला जा रहा है। जो पंद्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ से शुरू हो रहा है उसको अगले वीडियो में लेकर के आते हैं। तब तक के लिए जय हिंद। और थकान हो जाती है लगातार बोलने से, इसे चलते इसको अगले वीडियो में आधा घंटा एक घंटा बाद इसको पढ़ा करके फिर से हम अपलोड कर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।